Suhaib Ilyasi, अगर आप एट्टीज़ और नाइन्टीज़ के किड्स हैं तो शक्तिमान और रामानंद सागर की रामायण के बाद आपने सबसे ज़्यादा जिसे देखा होगा वो Suhaib Ilyasi है। इंडिया के पहले crime busting TV show India's most wanted का एंकर, वो आदमी जिसे पूरा का पूरा घर साथ बैठकर देखता था। साल 1999 में ये शो आया था और ये वो समय था जब इलेक्ट्रॉनिक मीडिया धीरे धीरे लोगों के घरों में घुस रहा था। उस समय ये शो आया और बहुत पसंद किया गया। क्राइम की पत्रकारिता का चेहरा उस समय Suhaib Ilyasi थे, लेकिन 20 दिसंबर 2017 को दिल्ली की कड़कड़डूमा कोर्ट ने Suhaib Ilyasi को उम्र कैद की सज़ा सुनाई। उसने अपनी पत्नी अंजू की हत्या कर दी थी। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विशाल और आप हैं The Lallantop के न्यूज़ रूम में। टीवी से हॉटस्टार और नेटफ्लिक्स पर शिफ्ट हो चुके इस दौर में जिन लोगों को इलियासी के बारे में पता है उनके लिए ये अचंभित करने वाली खबर है, सजा वाली बात, और जिन्हें नहीं पता है उनके लिए हमारा ये video।
Hello and welcome to the program once again. India's Most Wanted Delhi के हमारे स्टूडियोज में आप सभी हजरात का खैर मकदम करता है।
बात शुरू करते हैं जनवरी 2000 से। सुहैब अपनी तरह का इकलौता और यूनिक टीवी शो बनाकर स्टार बन चुके थे। पत्नी अंजू थी। अंजू और सुहैब दोनों ने अच्छा खासा पैसा कमा लिया था। दिल्ली में रहने के लिए मयूर विहार में घर खरीद लिया था। दोनों साथ रह रहे थे। 16 जनवरी को अंजू का बर्थडे होना था। अंजू और सुहैब की आपस में काफ़ी लड़ाई होती थी, लेकिन सब कुछ ठीक होने की उम्मीद में अंजू तीसरी बार सुहैब के पास वापस लौट कर आई थी। 16 जनवरी को बर्थडे था, बर्थडे की पार्टी होनी थी। सुहैब लोगों को बड़े गर्व से बता रहे थे, इनवाइट कर रहे थे, लेकिन बर्थडे के छः दिन पहले अंजू की पेट में चाकू मारकर हत्या कर दी गई। अंजू और सुहैब के बीच झगड़ा इतना कॉमन था कि पड़ोसी उस पर ध्यान ही नहीं देते थे। उन्होंने एक दिन देखा कि अंजू की बॉडी से खून निकल रहा है और सुहैब उसे लेकर हॉस्पिटल भाग रहा है। सुहैब ने लोगों को ये बताया कि उनके बीच एक छोटी सी लड़ाई हुई थी, जिसके बाद अंजू ने खुद को चाकू मार ली। हॉस्पिटल पहुंचने तक अंजू की मौत हो गई थी। दुनिया के लिए अंजू ने डिप्रेशन में खुदकुशी की थी। लोगों के बीच इलियासी की इमेज ये थी कि वो क्रिमिनल्स को जेल पहुंचाने वाला एंकर है। उसकी एंकरिंग में राष्ट्रवाद दिखता था। जब वो सच्चाई का साथ और बुरे लोगों का पर्दाफाश, जब वो ऐसी बातें इस्तेमाल करता था तो लोगों को नैतिकता की महक आती थी। किसी को भी अंदाज़ा नहीं था कि ये आदमी खुद भी क्रिमिनल हो सकता है। जिस समाज और धर्म से लड़कर उसने अंजू से शादी की थी, उसने उसी लड़की का कत्ल कर दिया। कत्ल होने के कुछ दिनों बाद, दो महीने बाद, अंजू की बड़ी बहन रश्मि ने पुलिस को स्टेटमेंट दिया था। बारह पन्ने का स्टेटमेंट था। इसमें रश्मि ने कहा कि सुहैब दहेज के लिए अंजू को कई दिनों से परेशान कर रहा था। ये स्टेटमेंट देने के दो हफ्ते के अंदर 28 मार्च 2000 को सुहैब जेल पहुंच गया। किसी ने भरोसा नहीं किया कि उसने हत्या की है। सुहैब खुद भी ये कहता रहा कि उनकी जो बेटी थी आलिया, उसकी कस्टडी पाने के लिए अंजू का परिवार ये सारा ड्रामा कर रहा है। खैर, वो जेल के चक्कर काटता रहा, कई बार बेल पर बाहर भी आया, लेकिन उसका पासपोर्ट जब्त कर लिया गया था। देश छोड़ने की इजाज़त नहीं थी।
सुहैब की ज़िंदगी बर्बाद होनी तब शुरू हुई जब कोर्ट में अंजू की मां रुकमा ने सीधे सीधे ये आरोप लगाया, बयान दिया कि उनकी बेटी की हत्या सुहैब ने ही की है। इसके बाद कोर्ट ने सुहैब पर हत्या का केस चलाने का आदेश दिया था। सुहैब और अंजू की लव स्टोरी जामिया मिलिया यूनिवर्सिटी से शुरू हुई थी। दिल्ली की ये यूनिवर्सिटी, यहाँ पर दोनों साथ में जर्नलिज्म पढ़ रहे थे। दोनों के बीच प्यार हुआ, शादी करने का मन बनाया, लेकिन शादी में धर्म आड़े आ गया। दोनों ने अपने अपने परिवार को मनाने की कोशिश की, परिवार नहीं माने तो दोनों लंदन चले गए। वहाँ पर स्पेशल मैरिज एक्ट के तहत शादी कर ली। कागज़ों पर अंजू का नाम बदलकर अफशा कर दिया गया। दोनों एक साल तक वहीं रहे। ये वो टाइम था जब ब्रिटेन में क्राइम स्टॉपर्स के नाम से एक नया शो आया था। वो उसी तरह का शो था जैसा सुहैब ने इंडिया में शुरू किया था। ये फरार क्रिमिनल्स को पकड़ने में मदद करवाता था। अंजू और सुहैब दोनों ने उसे देखा, दोनों को इंस्पिरेशन मिली और दोनों ने सोचा कि वो इंडिया में इसी तरह का एक शो बनाएंगे। और यहीं से शुरुआत हुई India's Most Wanted शो की। इन दोनों ने मिलकर शो का शुरुआती कंटेंट तैयार किया था, लेकिन उसमें एंकरिंग सुहैब ने नहीं, अंजू ने की थी। हालांकि जब ये लंदन में एक साल रहकर इंडिया लौटे थे तभी दोनों के बीच डिस्टर्बेंस शुरू हो गया था। अंजू छः महीने इंडिया में रहीं, वो भी सुहैब के पास नहीं रहीं। मनमुटाव ज़्यादा हो गया तो लंदन वापस चली गई अपने भाई के पास। सुहैब ने मनाया तो फिर वापस आई। शुरुआत का जब कंटेंट तैयार हो गया था तब ये लोग इस शो को लेकर कई टीवी चैनल्स के पास गए, लेकिन कोई भी ये शो दिखाने को राज़ी नहीं था। इसके पीछे वजह ये थी कि इसका जो कंटेंट था वो बहुत ही सेंसेशनल था, बहुत ही भया भयावह था। आखिर में किसी तरह काफ़ी मशक्क़त के बाद Zee TV इस शो को दिखाने के लिए राज़ी हो गया था। लेकिन जी ने जब ये शो दिखाया तो उसमें एंकरिंग के लिए अंजू को नहीं बल्कि सुहैब को रखा। दोनों के बीच रिश्ते पहले से ख़राब चल रहे थे। अंजू फिर से इंडिया छोड़कर कनाडा चली गई अपनी बहन के पास। यहाँ सुहैब अपना काम करते रहे। 1999 में जब ये शो अच्छी तरह शुरू हो गया, दोनों की अच्छी खा सुहैब की अच्छी खासी पहचान बन गई, तब सुहैब ने अंजू को फिर मनाया। अंजू फिर वापस आई और इस बार दोनों ने दिल्ली में फ़्लैट ले लिया साथ रहने का सोचकर। आज के टाइम में आप जितने भी टीवी पर क्राइम शोज़ देखते हैं उनकी इंस्पिरेशन सुहैब ही हैं। India's Most Wanted इतना हिट हुआ था कि उस समय सारे चैनल, सारे एंकर सुहैब को कॉपी करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन सुहैब अपनी अलग इमेज बना चुके थे, अंदाज़ ही अलग था। वो आदमी कैमरे में झांक कर क्रिमिनल्स को धमकी देता था कि वो आ रहा है, जो करना है कर लो। शो शुरू होते ही Zee TV को भयंकर टीआरपी मिली। सुहैब हर घर में घुस चुके थे, लोग देख रहे थे, लेकिन सेंसिटिविटी और सेंसेशन दोनों में धागे भर का फ़र्क होता है। सुहैब के हिट होने के बाद और भी कई सारे क्राइम शोज़ मार्केट में आ गए, जो जितना ज़्यादा सेंसेशनलाइज कर रहा था लोग उसको उतना ज़्यादा ही देख रहे थे। आखिर में ये हुआ, सुहैब ने दावा किया कि Zee TV ने उनसे ये कहा कि वो अपने शो में और भी जघन्य डिटेल परोसें, उनको ये नहीं जमा तो वो अपने शो का नाम थोड़ा सा बदल कर Doordarshan के पास पहुंच गए।
सुहैब ने यूपी के गैंगस्टर श्री प्रकाश शुक्ला पर एक शो किया था, एक एपिसोड किया था। उसमें दावा किया गया कि श्री प्रकाश का अगला टारगेट यूपी के मुख्यमंत्री हैं, जो उस समय बीजेपी के नेता कल्याण सिंह थे। पुलिस हरकत में आई, पंद्रह दिन में सुराग इकट्ठे किए गए और पंद्रह दिन के बाद श्री प्रकाश का एनकाउंटर हो गया। हालांकि पुलिस ने यह दावा किया कि वो पहले से इस केस पर काम कर रहे थे और इलियासी की इसमें कोई भूमिका नहीं है। लेकिन ये भी एक सच है कि इलियासी के शो की वजह से कई सारे क्रिमिनल्स पकड़े गए और वो लगातार पुलिस प्रोटेक्शन में रह रहे थे। सुहैब के शो ने क्रिमिनल्स का जीना हराम कर रखा था और Zee TV को इतनी तगड़ी टीआरपी मिल रही थी कि जब ये शो चल रहा होता था, टेलीकास्ट हो रहा होता था, उस समय विज्ञापन का रेट था सत्तर हज़ार रुपये प्रति दस सेकेंड और ये 1999 की बात है। Zee TV और Doordarshan को लेकर, Doordarshan के बीच टेलीकास्ट को लेकर जो झगड़ा हुआ था वो झगड़ा कोर्ट तक भी पहुंचा, लेकिन बाद में डीडी को क्लियरेंस मिल गया था तो फिर सुहैब ने डीडी पर अपना शो जारी रखा था। लेकिन अंजू की हत्या के बाद एक दिन ये शो अपने टाइम पर नहीं आया और फिर कभी नहीं आया। साल 2005 में दिल्ली की कड़कड़डूमा कोर्ट ने इलियासी को दहेज उत्पीड़न के मामले से बरी कर दिया था। इसके बाद इलियासी अपने कमबैक की कोशिश में लग गए। वो लोगों को ये दिखाने लगे कि वो दहेज उत्पीड़न, जो दहेज के मामलों में सताए गए लोग हैं, इलियासी उनकी आवाज़ हैं। ये इस तरह शो करते थे। साल 2014 में कोर्ट ने इलियासी पर हत्या का मुकदमा चलाने से भी मना कर दिया, लेकिन उसके बाद मामला और ऊपर गया, हाई कोर्ट से आदेश आया और इलियासी के ऊपर मर्डर वाला केस प्रोसीड किया गया। फिर 16 दिसंबर 2017 को कोर्ट ने इलियासी को दोषी करार दिया और 20 दिसंबर 2017 को सज़ा सुनाई। अब हम आपको वो सवाल बता देते हैं जिन सवालों के आधार पर इलियासी को सज़ा हुई। अंजू चाकू से मरी, लेकिन जो टी शर्ट उसने पहन रखी थी उस पर कहीं पर भी कोई कटे फटे का निशान नहीं था। कोई भी फिंगरप्रिंट मैच होने के लिए तेरह निशान चाहिए होते हैं, लेकिन जिस चाकू से अंजू की हत्या हुई उस पर छः ही निशान थे। चाकू पकड़े जाने के निशान उल्टी दिशा में थे। दाहिने हाथ से काम करने वाली अंजू के शरीर में चाकू बाएं से दाएं भोंका गया था, मतलब पॉसिबल नहीं था। चाकू दो बार भोंका गया था। चाकू से सुसाइड करने वाले में इतना दम नहीं होता है कि वो अपने एक बार चाकू मारे और फिर दोबारा चाकू मारे। सुहैब को उम्र कैद की सज़ा सुनाई गई है, दस लाख रुपए का जुर्माना भी लगाया गया है। हत्या का मोटिव अभी भी बहुत क्लियर नहीं है। हालांकि कयास ये लगाए जा रहे हैं, दावे ऐसे भी किए जा रहे हैं कि अंजू को इलियासी के धंधों के बारे में पता चल गया था। अब ये कौन से धंधे थे इसकी पुष्टि करने वाला कोई नहीं है। एक दावा ये भी किया जा रहा है कि इलियासी के पास एक फर्जी पासपोर्ट था जिससे वो लंदन जा चुका था। तो ये है इस केस का पूरा मजमून। ऐसे ही तमाम वीडियोस देखने के लिए आप बने रहिए The Lallantop के साथ। ये वीडियो हमारा फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारा पेज लाइक कीजिए, दोस्तों से भी करवाइए, घर वालों से भी करवाइए। यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।